मुझा आज में एक हर्म हुए एक्स्प्रिंग करने है कुछ फ्रेंड्स होती है जिनकी एक फ्रेंड मर जाती है उसके बाद इनके साथ अलग अलग हाथ से होने लग जाते है इस मुवी में लास्ट का जो ट्विस्ट आता है वो बहुत ही खतर नाक है तो पूरी वीडियो में बनी रही है आज की मुवी का नाम है डेट फ्रेंड इ एलिना वो इन दो लड़कियों को समझा रहे होती है कि इस बोर्ड में क्या हो रहा है ये लड़किया एलिना से पुछती है कि इस बोर्ड में क्या हम भूत को देख सकते है एलिना कही थी कि नहीं अगर भूत तुमारे सामने भी आ गया फिर भी तुम इससे नहीं देख सकत ये दोनों लड़किया फिर भूत से question पुछती है कि तुम इस world में क्यों आये हो इस board से इने पता चलता है कि इसके आने का reason revenge है इसके बाद ये पुछती है कि ये कहा है तो door के यहाँ point हो जाता है इसके तुरण बाद door open हो जाता है और ये तीनों लड़किया डर जाती है यहा इरिना के sister एरिना को कहती है कि अगर तुमने यह सब बन नहीं किया तो मदर को में बता दूँगी जल्दी से अब सोजा तुमारी entrance से इसके लिए भी तुम्हें पढ़ना है यह कहे कर फिर वो चली जाती है इरिना अपनी sister पर छीड़ गई होती है अपनी friend को कहती है कि इसे नीन नहीं आती हमें भी यह कुछ भी नहीं करने देती एरिना के sister फिर kitchen में जाती है kitchen में जाने के बाद जो sink होता है उसका नल बनने हो रहाता sink के पास जाकर जब वो पानी निकालती है तो उसका जो धक्कन होता है वो उपर आ जाता है इस धक्कन के नीचे बहुत सारे बाल होती है यही देखकर डर जाती है sink से उपर पानी आने लग जाता है पानी नीचे गेर कर इसकी पेर तक आ जाता है और अब इसके body में घुश जो पानी इसकी बॉड़ी में गया था, ये पूरा इससे मुह से निकल रहा है, जैसे इसे उल्टी आ रही है, पर ये पानी की उल्टी होती है एलिना की सिस्टर अब मर जाती है, इसके बाद टाइडल रोल होता है, और हमें अब मेन दिखाई गई है मेन जो है, ये हमारा मेन कैरेक्टर है, ये स्विमिंग लेसिन लेते हो हमें दिखती है, इसका एक बॉइफ्रेंड भी होता है, जिसका नाम पार्क होता है पार्क मेन को स्विमिंग पूल में ढून रहा होता है तो मेन पीछे से आ थी और इसे ढखल दीती है इसे तेरना नहीं आता तो फिर से इसे खुद ही बजा लेती है ये पार्क का मज़ा गुडाती है वो कहती है कि तुम तो आर्मियों में थे पर फिर भी तुम एक तेरना नहीं आता पार्क कहता है कि वहाँ में हल्वाई था मुझे ये सब नहीं आता ये कहता है कि तुम हमेशा सुविंग पूल में होती हो इसलिए तुमें आता है मैं स्टड़ी में माहिर हूँ ये दोनों एके College में पढ़ते इसके बाद हमें ये दोनों Classroom में दिखाया जाते है मीन जब Classroom में होती है तब एक लड़की उसे बाहर से फोटो ले रही है ऐसा उसे दिखता है मीन की जब Class खतम हो जाती है तब पार्क बाहर खड़ा होता है वो अलग-अलग जॉब्स देख रहा होता है मीन उसे कहती है कि तुम अभी से क्यों जॉब ढून रहे हो अभी तो तुमारे लिए दो साल है पाक कहता है कि इतने जादा जॉब्स है उले पलने है मुझे अभी से तैयर ही करने पड़ेगी पार को बुरा लग रहा होता है क्योंकि मीन उसे छोड़ कर अप जाने वाली होती है मीन अपने आगे की ग्राइजुएशन करने के लिए अलग सिटी में जाना चाती है यह इसे बूशता है कि क्यों तुम यह सब छोड़ का जाना चाती हो यह सेलफिस समझता है यह कहती ही कि मैं खुद बेटर होना चाती हो इसलिए मैं जाना चाती हो इसके बाद यहां से निकल जाती है और डॉक्टर के पास हमें दिखाई गई है यहां में पता चलता है कि मीन की जो यादाश्टे यह सब चली गई है इसे अपने पास्ट के बारे में कुछ भी याद नहीं है डॉक्टर से समझाता है तुम्हारे जो यादाश है यह कभी भी वापस आ सकती है पर इसके लिए तुम्हें अपनी जो मेडिसिन से यह सही से लेते रहना है इसके बाद यह रात में जब घर वापस आती है तो इसकी मदर इसके डैड की फोटो के सामने बेठी हुई होती है इसकी मदर और यह अकेली ही रहते है जब यह चोटी थी तभी इसके फादर मर गए थे आज यह लेट हो चुकी है इसकी मदर ने उसे कहा था कि वो जल्दी वाफस आ जाए पर यह लेट हो चुकी है तो इसकी मदर इस फोर बहुत ही अपसेट है यह कहती है कि तुम फिर से भूल के मैं अकेली हूँ तुमारे फादर जाने के बाद मैं बहुत ही अकेली हो चुकी हूँ पूरे दिन बर मुझे इस घर में अकेला रहना पड़ता है और तुम अब यहाँ से जाने वाली हो तुम्हारे फादर और मैंने दोनों ने मिलकर तुम्हारे परविरिश्च की और जब तुम अब बड़ी हो चुकी हो तब तुम मुझे छोड़ कर जा रही हो मिन कहती है कि मैं एक मेरे खुद के लिए जाना चाती हूँ मेरी यादाश चले जाने के बाद मुझे कुछ भी याद नहीं है यह जो लाइफ है इसमें मुझे सब जानते है पर मैं किसी को भी पहचान नहीं पाती अगर मैं कही नए शहर गई तो वहाँ एक नए लाइफ स्टार्ट कर सकती हूँ जब नी मदर को कहती है कि तुम्हे अपने लाइफ जीना स्टार्ट कर देना चाहिए मिन की जुमे मेरी चोती है यह थोड़ी थोड़ी वापस आती रहती है इसे पार्क में वो और उसकी फ्रेंड खेल रही है यह दिखता है नेक्स दिन जब यह स्विमिंग पर जाती है जब अपना लॉकर खोलती है तो वहाँ एक छोटी लड़की छुपी हुए होती है यह इसे देखकर डर चाती है इसे पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो यह चोटी लड़की कहती है कि मेरी फ्रेंड से में चुप रही हूँ हाई रैंसी के खेल रही है वह में इनको लॉकर बन करने के लिए कहती है मीन लॉकर बन कर देती है पर थोड़ी देर बाद उससे कहती है कि मुझे मेरे सब क्लॉट से गरा निकालने है ये लड़की अंदा से कुछ भी जवाब नहीं देती है जब एक खोलती है तो वहाँ कोई भी नहीं होता इसे समझ मीन आता कि इसने क्या देखा था अपने फ्रेंड को ये सब समझाती है पर इसे कुछ भी बिलिव नहीं हो रहा होता इसका फ्रेंड उसे कहता है कि तुम्हें सिर्फ कुछ अभास हुआ होगा जब मीन और पाग घर जा रहे होते है तब वहाँ और एक फ्रेंड उसकी उसे दिखती है इसका नाम होता है जेनी जेनी के पास आकर फिर मीन बेट जाती है मीन को कुछ भी पता नहीं है तो जेनी फिर उसे बात करती है जेनी उसे कहती है कि तुम्हारे फादर के जाने के बाद किसी को तुम हिट कर सको ऐसा तुम्हें कोई चाहिए था वो फिर अपने फ्रेंड की और उसकी फोटो उसे दिखाती है मीन अब इंटरेस्टेट हो जाती है मीन कहती है कि जो अक्सिडंट हुआ था इसके बारे में तुम्हें पता होगा इसे अक्सिडंट में मीन की सब यादाश चली गई थी जेनी फिर कहती है कि यह इंपोर्टन नहीं है जैनी उसे कही थी कि हमारी एक फ्रेंड थी, वो अलग-अलग चीज़े देख रही थी, थोड़े दिन बाद वो मर चुकी है जैनी मीन से कही थी है, क्या तुमें भी ऐसी कुछ चीज़े दिख रही है जैनी को लग रहा होता है कि मिन भी डेंजर में है क्योंकि उसने मिन को सबने में देखा होता है सबने में मिन ने कोई भी मेकप नहीं लगाया था जैनी उसे कहती है कभी भी बीना मेकप लगाये तुम घर से बाहर नहीं निकलती थी मीन जब पार्के साथ डिनर करी होती है तो उसे पूछती है कि अगर मुझे पता ही नहीं है कि मेरा past क्या है और जिस present में रह रही हो तो इस में से क्या सही है किस तरह मुझे जीना चाहिए क्या past जानना सही में right हो सकता है अपनी जो identity है इसको लेकर अब वो बहुत ही परिशान होती है अब next scene में हमें दिखता है कि जेनी अपने friend के साथ है अपने friend को बोल रही होती है कि उसके साथ उरूख है तो उसके friend की एक date होती है जब यह अकिले होती है तो photos print करने के लिए dark crew में आ जाती है वह आने के बाद इसे लगता है कि यहाँ कोई है अंधेरे में जब यह देखती है तो वहाँ एक लड़की होती है इसके पूरे बाल उल्टे होती है एक डायन की तरह ही लग रही होती है यह देखकर बहुती डर जाती है यह चीकनी चिल्लाने लग जाती है यही यह scene खतum हो जाता है next scene में हमें दिखता है कि खाना खाकar Paarq और M already दोनों घर जा रहे है Paarq इसे एक necklace ला कर देता है मीन उसे पुछती है कि क्या तू मुझे propose कर रहे हो Paarq कहता ही कि नहीं, मुझे सिर्वे अच्छा लगा इसलिए मैंने इसे वो बाई कर लिया मीन उसे कहती है मुझे सिर्फ तुम्हारे साथ फ्रेंड्स रहना है पार्क भी इसके लिए मान जाता है इसके बाद मीन जब कर आती है तो उसकी मदर उसके पास आती है उसकी मदर उसे कहती है कि इतने देर तक तुम भाहा रही अपने आपका तुम खयाल रखा करो यह पिकर आई है इसके मदर को पता चल जाता है तो कहती है कि खाली पेट मत पिया करो मेन को उसकी मदर का बरता बहुत याजिब लगता है क्योंकि कल वो आई थी तो उस पर बहुत ही चिट गई थी मेन की मदर इसका नेकलेस देखती है इसके इसके बारे में बुछती है तो यह कहती है कि मेरे फ्रेंड ने मुझे दिया है नेक्स दिन जब आता है तो मेन की मदर बहुत सारा खाना पकाती है मिन जब बें ट्राय करती है तो इसे थोड़ा बें पसंद नहीं आथा मिन जो नेकलेस उसका होता है ये अपनी मदर के पास देखती है मिन की मदर को ये रेयलाइज होता है ये कहती है कि तुम्हारा इनेकलेस बहुत ही प्रीटी था थोड़ी देर तक मुझे पहन कर देखना था मिन कहती है कि तुम्हारे उपरे बहुत ही अच्छा लग रहा है तुम रहने दो इसकी मदर फिर खुश होती है मिन और पाक अब ठेटर में आए होते है पाक उसे बुशता है कि मैंने तुम्हें जो नेकलेस दिया था वो तुम क्यों नहीं पहन रही मिन इसके लिए कुछ भी नहीं बोलती है मिन जब मुही देख रही है तब ही जेनी को जो डायन दिखी थी यही इससे भी दिखती है यह इसके पास आ रहे है और इसके हाथों से पानी आ रहा है यह सब उसे दिखता है इससे बहुत ही डर जाती है और चिलनाने लग जाती है इसके बाद यह ठेटर से निकल जाती है यह अमने फ्रेंड को सब कुछ समझा रहे होती है कि उसने क्या दिखाता बाग कहता है कि मुझे और तुम मेखूब मत बनाओ तुम्हारे साथ as a friend में रह रहा हूँ यह मेरे difficult है और इसे difficult मत बनाओ मिन जब आगे चलने लग जाती है तो वहाँ पुलिस आती है जैनी मर चुकी है इसकी खबर उसे दी जाती है मैंने यह सुनकर उसे बहुत बुरा लगता है जिस स्कूल में हो थी जिस स्कूल की उसकी सब friends थी वहाँ हो आ जाती है यह आने के बाद उसे कुछ-कुछ याद आने लग जाता है यह अपने आपको अपने friends के साथ दिखती है इसके बाद उसे याद आता है कि स्कूल में हो जब थी तो उनकी और एक friend थी इसका नाम था Swin इसे वो बहुत ही जादा तकलीव देते थे इसका और डिबबा गिरा देते थे इसे अच्छे वो बात नहीं करते थे इसे वो बहुत ही बुली करते थे मिन पाक को कहती है कि जो मेरी friend मर गई है मैं उसे नहीं जानती पर फिर भी वो मेरी friend थी मुझे उसकी funeral पर जाना पड़ेगा जब यह अपने friend के funeral पर पहुँछती है तो वहाँ Elena भी होती है Elena वही है जिसकी sister movie के first में मर गई थी इसके पास आती है और चिड़ गई होती है यह कहती है यह सब दुमारी वज़े से हुआ है यह इसे slap कर देती है इसके पात फिर मीन वहाँ से निकल जाती है जब मीन रात में सोई हुई होती है तो उसके side में कोई है ऐसा उसे लगता है खड़ी हो जाती है तो वहाँ कोई भी नहीं होता अपनी पूरानी येरबुक जो होती है ये फिर राद में उदेखती है अपनी फ्रेंड एलीना का पता उसे चाही होता है ये उसके घर पोच जाती है एलीना जब आती है हो कहिती ही कि तुम अलग शहर में जाने वाली हो क्या तुम इस सच्मुच में लगता है कि अलग शहर में तुम चली गए तुम अमना past बदल सकती हो मिन उससे गिड़गिरा थी है वो कहती है कि please मेरे past के बारा में मुझे बता दो एलिना फिर उससे बता थी है से मर गई है यह रोने लग गई है तो मीन उसे सहारा दे दिया वेन उसे कहिती यह चले चाती है मिन सूइंग पूल में होती है एक हात आता है और उससे नीची ले कर जाता है यह बहुत इस टॉगर करती उपर आने का पड़े आ इसका फ्रेंड पार्ग भीवा होता है पार्ग इसे आप यहां से बचा लेता है यह दोनों बाहर आने के बाद पार्ग इसे कहता है कि जो सब हो चुका है इसे तुम भूल जाओ मिन कहती है कि तुम्हें क्या पता क्या हुआ है तुम्हें सच मुझ में तुम्हें कुछ ना जेर जाती है और वहाँ से चली जाती है इसके जो फ्रेंड थी जो पागल हो चुकी थी वो अब इसके पास आ जाती है मिन उससे कहती है कि हम स्कूल में फ्रेंड्स हुआ करती थी यह पागल लडगी कहती है कि हम फ्रेंड्स नहीं थी तुम अमेर थी इसका हम एडवांटेज इस टापोपे वह जाती है, यह मिन का गलास दमाने लग जाती है, तभी सब लोग आ जाते है और मिन को बचा लेते हैं, मिन दुक्षिवा गर आती है, जब उसकी मदर बहुती है, तो उससे उगली लगाती healthy, वह पान अगर दुक्षि दुक्षि भाईकों हिते हैं, इसे पानी पढा हो दिखता है, पानी को फॉलो करते करते है वो जंगल में आ जाती है, यहाँ पर एक छोटी लड़कि उसके पास आती है, सकेती कि छुप जा, वन्ना वो तुम्हें देख लेगी, चुड़ल फिर उसे यहा दिखती है, यह उसके पास आ जाती है, उसका गला वह बहुत ही पसंद करती थी उसे ज़्यादा तो तुमसे ही वो प्यार करती थी उसे तुम्हें घर बोलाना था पर उसने कभी यह नहीं किया तुम बहुत ही अमेर थी और हमारा घर कैसा है सुइन की मदर रोने लग जाती है सुइन की मदर कहती है कि वो कहा है क्या कर रही है यह मुझे सवाल आता है मीन को अपने memory में याद आता है कि सुईन के साथ वो statues बना रही है उसका सिर्फ वो फायदा उठा रही है उसके project के लिए उसे help चाहिए तो इसके वो मदद लेती है यानि कि जब भी उसे काम चाहिए था तो उसके वो मदद लेती थी उसकी friend बन जाती थी जब काम खतम हो जाता था वो friendship तोड़ देती थी रात में मीन का friend पाक उसे मिलने के लिए आता है वो मीन को एक statue देता है जो सुईन के साथ मीन ये बना रही थी ये वही statue है मीन के थी कि तुम्हें सच मुझ में कुछ तो पता है तुम मुझे पता नहीं रहे पाक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जब तुम्हारी यादाश चली गई थी जब तुम कॉलेज में आई थी तब मुझे as a good luck तुमने ये दिया था पाक मीन को समझाने के लिए कहता है ये जो सब हो रहा है ये सिर्फ coincidence है तुम ज़्यादा इसमें tension मतलो मीन कहती है कि coincidence मुझे नहीं लगता जो सब मेरे friends के साथ हो रहा है ये मेरे साथ भी हो रहा है मेरे एक friend पागल हो चुकी है मीन कहती है कि मुझे हब उसे मिलने जाना है ये दोनों मिलक पागार खाने इसे मिलने के लिए जा रहे होते तब इसकी जो फ्रेंड है इसको भी भूत दिखने लग जाती है इसका बेड़ पानी में करनोट हो जाता है डूप कर ये मर जाती है जब मीन वहाँ पहुचती है तो इसकी dead body ही इसी दिखती है यहाँ पर कुछ यह पानी वेगरा नहीं होता फिर यह डूपकर ही मरी हुए होती है मीन फिर police complaint जने के लिए police के पास जाती है जो सब इसके साथ हो रहा है यह सब उन्हें बताती है police इस पर believe नहीं करती और अपना time वह वेशना करे यह के कर उससे बगा देते है पाक फिर मीन के साथ बैठा हुआ होता है तो उससे पुछता है कि अव हमें क्या करना है मीन कहती है कि सुईन मेरा wait कर रही है उसके पास मझे जाकर मुझे क्या कहना चाती है यह मुझे सुनना है जहीं जगा पर मीन का accident हुआ था वहाँ वो पहुच जाते है तब भी उससे कुछ भी याद नहीं आ रहा हुता मीन पाक से बुछती है हम दोनों कैसी मिले थे पाक कहता है कि तुम्हारे फादर जब मर गए थे तब तुम्हें कंसोर करने के लिए मैं आया था उसके बाद मेरा नंबर तुमने कही से ले लिया और तुम मुझे कॉल करने लग गए इसके बाद हमारे अच्छी से friendship हो गई तुमने मुझे कहा था कि तुम्हारे लिए मुझे एक अच्छा सा necklace लाना है इसलिए मैंने वो दुमिन एकलेज दिया था थोड़ी दिर बाद मिन को कुछ याद आने लग जाता है जिस जगापर वो आया है यह लेक के पास है यहाँ पर वो ट्रिप के लिए आने वाले थे मिन के साथ उसकी कुछ फ्रेंड्स भी थी यहाँ पर सुइन भी उनके साथ जाना चाहती थी मिन इसके लिए मना कर रही थी और इसके फ्रेंड्स ने इसी समझाया कि हमारे बैक से विएरा पकड़ने के लिए यह अच्छी है इनके फोटोस भी निकाल सकती है मिन ने फिर सुइन को उनके साथ आने के लिए परमिशन दे दि जब सुइन इनके पास आगे तो सुइन को भी बहुत सारे फोटोस इननोंने निकालने के लिका As a friend इननोंने कभी इससे टीटने किया जब सुइन लेक के पास थी तब मिन उसके पास गई इसे पूचा क्या तुम्हें तेरना आता है उसे ढखेल दिया सुऊन को तेरना आता था वहाँ मीन की जो दूसरी friends थी वो भी आ गई यह सब सुऊन पर हसने लग गए मीन इनके आगए थी तो मीन को भी इसनोंने ढखेल दिया मीन को तेरना नहीं आता था यह डुबने लग गए मीन को बजाने के लिए सुन इसे help कर रही थी सुन ने underwater मीन को support दिया जिसे उपर आ सके जब सुन मीन को मदद कर रही थी तभी इसका पैर नीचे अटक गया उसने मदद के लिए मीन का हाथ पकड़ा पर मीन ने उसकी मदद ने की इसका हाथ सुन ने भगड़ा था तो मीन के हाथ में इंजूरी भी हो गई थी मीन को अब पता जल चुका है कि सुन नीचे ही मरी हुई पड़ी है मीन अब पानी में कुछ जाती है पानी में कुदने के बाद सुन की जो dead body है उसे वो बाहर निकाल लेती है यहाँ पुलिस वेगर आ जाती है और जो सब हुआ है यह उन्हें सब कुछ बता देती है पाक पुलिस से भुचता है कि क्या मीन इससे ट्रवल में आ सकती है वो कहती है कि कोई भी ट्रवल में हो नहीं आएगी पूरा सच इन्होंने इन्हें नहीं बताया है सो इनकी मदर भी यहाँ आती है वो भी रोने लग जाती है इसे मीन फिर सहारा देती है पाक मीन को घर चोड़ने के लिए आता है वो कहता है कि अब तुमें जो भी सब हुआ था यह पता चल चुका है अब तुम सही से अपनी लड़ी लाइफ स्टार्ट कर सकती हो अलग जगा पर तुम जा सकती हो मीन कहती है कि क्या तुम चाहती हो कि मैं कही अलग जगा चली जाओ पाक केते है कि मैं तो हैसा नहीं चाहता पर तुम्हें ऐसा लगता है मिन घर में आने के बाद मिन की मदर उससे कहती है कहा तुम थी तुम्हारा इंतजार कर ली थी मिन कहती है कि अब मैं कही भी नहीं जाने वाली मैं यही रहने वाली हूँ अपनी मदर को हक कर ली थी है मीन कही थी है कि अब यह जो सब था यह खतम हो चुका है अब कोई भी प्राइलम नहीं है मीन की मदर का आवाज बदल जाता है यह कही थी है कि अब ही तो सेफ शुरुवात हो गई है मीन बहुत ही डर जाती है मीन की बदर एक अलग आवाज में बोलती है वो कही थी है या तु तुम्हें तंग करती थी, यानि कि तुम्हारी बॉडी फिर से मुझे मिल जाए, यानि कि जिस बॉडी में तुम रह रही हो, वो मेरी बॉडी मुझे फिर से मिल जाए, यहां में पता चलता है कि मीन के बॉडी में जो रह रही है, यह सुईन है, जो मदर हमें दिखाए गई ह उसके body में actual में मिन रहे रही है जब पाने में दोनों drown हो चुके थे तब दोनों मर गए थे Swin की हमेशा से इच्छा थी कि वो मिन की तरह बन जाए मरने के बाद वो मिन के body में चली गई जब वो उपर आई तो वो Swin थी पर ये मिन की body में थी Swin की यादास चली गई थी क्योंकि ये मिन की body में है मूवे के first में हमने देखा था कि एलिनाई ने ghost पुकारा है ये जो ghost था ये मिन का था मिन की soul अब भार आ चुकी थी इसने जब देखा कि Swin ने उसकी body ले ली है तो मिन की mother में ही गुश गई अब मिन के body में जो Swin है इसे सब को जयादाने लग जाता है इसकी जो सब आदते हैं ये अलग है mother ने मिन को कहा था कि अपने आपका तुम खैल रखना गर तुम hurt होगी तो में भी hurt हो जाओंगी अब इसका मतलब इसे पता चलता है mother की body में मिन के थी है ये तुम बहुत ही पतिटिक हो तुमारी वज़े से मुझे बहुत ही सफर करना पड़ा mother की body से मिन बाहर निकलती है जो चुडेल हमें दिखाई जा रही थी ये मिन ही थी ये अब Swin की body के पास आती है ये इसे कहती कि मुझे अब मेरी body वापस चाहिए मिन के body में Swin जोती है एक बास से टकरा जाती है मिन की body में Swin कहती है पुरे life में मुझे तुमारी जैसे ही बनना था मैं कभी भी बन नहीं पाई तुम हमेशा मुझे तकलिफ ही देती रही तुमें जो चाहिए वो मैं अब तुमें नहीं दे सकती जो बास गिरा होता है उसके टुकडे शाप हो जाते है यह टुकडा फिर मिन की body में Swin निकालती है और अपने आपको इससे काट दिती है अब जो मिन का भूत है यह फिर से body में नहीं गुस पाईगा मिन का friend चीके सुन कर वहाँ जाता है निक सिन में हमें hospital दिखाए गया है मिन के body में जो Swin है यह बच चुकी है जो mother है जो mother है यह hospital में है उसका friend से कहता है तुमारे father के जाने के बाद तुमारी mother बहुत ही जाता drink करने लग गए इसे वज़े से इसके हालत खराव हो चुकी है इसे लगता है कि मिन बहुत दिप्रेस्ट है इसे वगले लगा लेता है वो कहता है कि हमें इसे तुमारे साथ ही में रहूंगा मिन के body में Swin भी इसे accept कर लेती है अब में दिखता है कि Swin अपने mother को मिन ले जाती है वो क्या कर रही है वो देखती है और वहाँ से जाते हुए में दिखती है अब हमें Swin की mother उसे देखते हुए दिखती है और हैं बहुती creepy तरीके से इसे देख रही है इसका मतलब है मीन का जो ghost है ये अब Swin की mother में घुस गया है इसे एक creepy note पर ये movie खतम हो जाती है तो आज की वीडियो हम यहीं खतम करते है ये मेरा first try था horror movie explain करने का आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे comment में बताइए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा